किसी भी जॉब के अंदर में सेलेक्ट होने के लिए जितना इम्पोर्टेंट हमारा स्किल एंड टैलेंट होता है, उतना ही इम्पोर्टेंट हमारा resume होता है। अगर आपके पास टैलेंट एंड स्किल काफ़ी कूट कूट के भरा है, लेकिन उस टैलेंट एंड स्किल को अगर आप एक पेपर में सही तरीके से प्रेजेंट नहीं करते हो तो आपका टैलेंट और स्किल्स धरे के धरे रह जाएगा और आपका वहाँ पर चांसेस जो होगा जॉब पाने का वो थोड़ा कम हो जाएगा। इसलिए स्किल एंड टैलेंट के साथ साथ आपको अपने resume पे भी ध्यान देना है कि एक प्रोफेशनल resume kaise banaye. इसके लिए सबसे पहले तो आपको अपना कंप्यूटर या फिर लैपटॉप को ओपन करना है एंड यहाँ पे स्टार्ट सेक्शन में जाना है एंड यहाँ पे आपको सर्च करना है Ms word. जैसे सर्च करोगे यहाँ पे Ms word का ऑप्शन मिल गया, यहाँ पे क्लिक करना है एंड इस Ms word को आपको यहाँ पे ओपन कर लेना है, ठीक है। एंड उसके बाद यहाँ पे न्यू ब्लैंक डॉक्यूमेंट का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे resume बनाने से पहले आपको कुछ बातें बता दूं, आपके कुछ डाउट भी आ रहे होंगे कि हम Ms word से क्यों बना रहे हैं, हम चाहे तो गूगल पे जाकर किसी और वेबसाइट से भी बना सकते हैं। सो आपका ये बात सही है, आप गूगल पे जा सकते हो, वहाँ से भी resume बना सकते हो, लेकिन वहाँ पे एक दिक्कत आएंगे जब आप resume बना लोगे, जब उसको डाउनलोड करने की बात बारी आएगी, जब पीडीएफ में डाउनलोड करना चाहोगे तो वो पीडीएफ में डाउनलोड नहीं होता है। वहाँ पे आपसे पैसे मांगे जाते हैं कि भैया पैसे दो तब जाकर के आप पीडीएफ में डाउनलोड करोगे। लेकिन जब आप एम एस ऑफिस यानी Ms word से जब बनाते हो तो यहाँ पे कोई भी पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल आप फ्री में यहाँ पे पीडीएफ फाइल डाउनलोड भी कर सकते हो, बिल्कुल फ्री में आप बना सकते हो। तो यहाँ पे Ms word आप ओपन करो, ये इस तरह से खुल जाएगा, कुछ इस तरह का यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एंड ये सारी लेयर्स है, बट हमको यहाँ पे resume बनाना है। सो यहाँ पे सबसे पहले तो आपको इस पेपर को बॉर्डर देना होता है, तो इसके लिए हमको यहाँ पे डिजाइन वाले सेक्शन में क्लिक करना है एंड उसके बाद यहाँ पे आप देखोगे कॉर्नर में तो यहाँ पे पेज बॉर्डर का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे क्लिक करोगे तो जो आपको बॉर्डर यहाँ पे चूज़ करना वो मिलता है। लेकिन आप resume बना रहे हो तो यहाँ पे जो बॉक्स का ऑप्शन है यहाँ पे क्लिक करना है एंड उसके बाद यहाँ पे आपको सिंपल ओके का ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। ये डॉट वाली बॉर्डर मत लगाइएगा, लाइन वाले यहाँ पे सिलेक्ट रहेगा एंड यहाँ पे देखोगे एंड उसके बाद ओके के ऑप्शन पर क्लिक करोगे, जैसे क्लिक करोगे आपका यहाँ पे बॉर्डर जो कि लग जाएगा आपके पेज पे, क्योंकि जब आप पीडीएफ फाइल डाउनलोड करोगे तो इतना बॉर्डर आपका खाली रहना चाहिए आउटर का। सो इसलिए पहले तो आप बॉर्डर क्रिएट कर लोगे ताकि आपको यहाँ पर resume बनाने में दिक्कत ना हो, और एक बार बना लो तो फिर बाद में एडजस्ट करना पड़ता है बिना अगर बॉर्डर के आप बनाते हो तो। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको सिंपल सा फिर से आपको होम सेक्शन पर क्लिक करना है एंड उसके बाद यहाँ पे आपको सेंटर का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे सेंटर का ऑप्शन पर क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको साइज़, यहाँ पे सबसे पहले कैली बॉडी है, सो यहाँ पे आपको एरियल सेलेक्ट करना है एरियल। एंड उसके बाद इसका जो साइज़ होना चाहिए वो आपका ट्वेंटी होना चाहिए। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको resume लिखना है, resume, ठीक है। एंड उसके बाद आपको इसको अंडरलाइन करना है। सो यहाँ पे अंडरलाइन का एक मिनट, इसको अंडरलाइन करना भी है। सो इसको आप अंडरलाइन करोगे एंड उसके बाद यहाँ पे आपको एंटर दबाना है। उसके बाद यहाँ पे बैक स्पेस दबाओगे, सो यहाँ पे आप बैक में आ जाओगे। एंड उसके बाद यहाँ पे अब आपको साइज़ यहाँ पे इंक्रीज़ करना है एंड अब साइज़ आपको चौदह रखना है। एंड उसके बाद ये अंडरलाइन का ऑप्शन को भी ऑफ करना है। एंड यहाँ पे आपको अपना नाम डालना है, जो भी आपका नाम है। एंड ये डालने के बाद आपको एंटर क्लिक करना है। एंड उसके बाद फिर से यहाँ पे आपको साइज़ डिक्रीज़ करना है। अब यहाँ पे आपको ट्वेल्व साइज़ करना है। एंड यहाँ पे सबसे पहले आपको एड्रेस डालना है, उससे पहले आपको यहाँ बोल्ड करना पड़ेगा एड्रेस को। सो यहाँ पे एड्रेस डालने के बाद इस एड्रेस को आपको एडजस्ट करना होता है। जैसे कि ये ट्वेल्व साइज़ का है और ये भी ट्वेल्व साइज़ का है, तो ये थोड़ा सा इधर resume के आसपास आ जा रहा है, तो इसका साइज़ को हम थोड़ा डिक्रीज करेंगे, एलेवन इसको करेंगे। एंड उसके बाद यहाँ पे एंटर करके नीचे आएंगे। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर एंटर करना है। एंड जो भी आपका मोबाइल नंबर है वो यहाँ पे एंटर करोगे। मोबाइल नंबर देने के बाद यहाँ पे इसको आप बोल्ड करोगे, साथ में ये भी बोल्ड होगा। एंड उसके बाद आप फिर से एंटर प्रेस करोगे। एंड उसके बाद यहाँ पे अब ईमेल डालना है, जो भी आपका ईमेल है। एंड इसको भी आप पहले तो बोल्ड कर लोगे, कंट्रोल बी करके करो। सो इसको बोल्ड नहीं करना है, बस ईमेल को बोल्ड करना है। एंड उसके बाद एंटर प्रेस करना है। सो यहाँ पे आपका ईमेल में आपका यहाँ पे ब्लू लाइन हो रहा है, बट इसको ब्लू नहीं रखना है। सो यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको कंट्रोल के करना है। एंड उसके बाद रिमूव लिंक के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका रिमूव लिंक लिंक जो है वो रिमूव हो जाएगा। एंड उसके बाद यहाँ पे नीचे क्लिक करना है। एंड अब यहाँ पे आपको सबसे पहले तो इटैलिक पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एरियल में जाना है। एंड उसके बाद इसके साइज़ को आपको थोड़ा इंक्रीज़ करना है, चौदह कर देना है। एंड उसके बाद यहाँ पे सबसे पहले आपको कैपिटल लेटर में पूरा लिखना है, कैरियर ऑब्जेक्टिव।
ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप एंटर प्रेस करोगे एंड उसके बाद इटालिक को हटाओगे, फिर यहाँ पे साइज इसका कम करोगे, 11 करोगे और यहाँ पे आप लिखोगे to towards a career which would enhance my skill in work related environment and would make me better professional. ये आप नोट को सेम टू सेम कॉपी करके डाल सकते हो अपने resume में, या फिर आप इसमें कुछ सुधार कर सकते हो। एंड अब यहाँ पे कैरियर ऑब्जेक्टिव के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड उसके बाद यहाँ पे आपको शैडो का ऑप्शन मिलता है एंड इस शैडो को आपको देना है। उससे पहले मैं आपको यहाँ पे अगर वाइट दिखा रहा तो यहाँ पे क्लिक करके जो शैडो आप देना चाहते हो वो शैडो आप दे सकते हो, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि ये जो शैडो है ऊपर से दो नंबर, इस शैडो को यहाँ पे आपको डालना है फिफ्टी परसेंट का डार्कर। एंड उसके बाद फिर से आपको नीचे आकर के यहाँ पे आपको एंटर प्रेस करना है एंड अब इसके बाद आपको यहाँ पे फिर से साइज़ इंक्रीज़ करना है, चौदह करना है एंड यहाँ पे आपको इटैलिक पे सिलेक्ट करना है एंड उसके बाद यहाँ पे अब यहाँ पे एडुकेशनल, एडुकेशनल क्वालिफिकेशन एंटर करना है एंड उसके बाद फिर से एंटर प्रेस करना है, इस इटैलिक को हटाना है, साइज़ यहाँ पर डिक्रीज़ करना है एंड उसके बाद यहाँ पे आपको इंसर्ट सेक्शन में जाना है एंड यहाँ पे को फाइव कॉलम वाला टेबल को आपको क्रिएट करना है। थ्री या फिर फोर क्रिएट कर सकते हो, जितना आपका क्वालिफिकेशन है उस लेवल एक हिसाब से। इसके अंदर मैं चार क्वालिफिकेशन डालने वाला हूँ मैं। सो यहाँ पे एडुकेशन क्वालिफिकेशन एंटर करेंगे, फिर यहाँ पे आप टेबल क्रिएट करोगे एंड अब यहाँ पे आपको क्या करना है, तो इसके अंदर में आपको सबसे पहले तो एग्जामिनेशन एंटर करना है एंड इसके बाद यहाँ पे आपको बोर्ड एंड यूनिवर्सिटी एंटर करना है। इसको आप थोड़ा इंक्रीज भी कर सकते हो। एंड उसके बाद यहाँ पे ईयर ऑफ पासिंग आपको एंटर करना है, कौन से ईयर में पास हुए हैं, इसको भी थोड़ा एडजस्ट कर सकते हैं। एंड उसके बाद में यहाँ पे परसेंटेज डालना है, कितना परसेंटेज आया था। एंड इसके बाद में स्ट्रीम आप यहाँ पे एंटर करोगे, कौन से स्ट्रीम से है। एंड ये सब होने के बाद में ये सभी को आपको बोल्ड कर देना है, होम सेक्शन पर क्लिक करना है एंड इसको बोल्ड कर देना है, थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा, ठीक है। ये एडजस्ट होने के बाद में नीचे आपको एग्जामिनेशन में डालना है जो भी आपका एडुकेशन है। सो सबसे पहला तो सेकेंडरी एडुकेशन, सेकेंडरी एडुकेशन मतलब टेंथ, कौन से बोर्ड से किया आपने वो डालोगे। सो ये हमारा यूपी बोर्ड है, सो यूपी बोर्ड डालूंगा। And year of passing 2018 and percentage कितना आया तो 75 परसेंटेज। एंड स्ट्रीम क्या था तो साइंस था। एंड ये हायर सेकेंडरी भी यूपी बोर्ड से किए हैं, ये भी साइंस स्ट्रीम है।
अब यहाँ पे आता है कि अब इसके बाद आपको कौन सा क्वालिफिकेशन है, तो यहाँ पे है मेरा डिप्लोमा एंड ये जो हमने किया है जामिया हमदर्द से, इसका भी स्ट्रीम कहा जाए तो साइंस ही है। सो इस तरह से आपको अपना एजुकेशनल क्वालिफिकेशन एंटर कर देना। और भी अगर क्वालिफिकेशन हो सो यहाँ पे क्लिक करोगे एंड बिलो के ऑप्शन में क्लिक करोगे तो एक और टेबल आपको दिख जाएगा। सो यहाँ पे अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन डाल देना, बट मेरा इतना ही एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है। सो मैं इसको यहाँ पे एंटर कर दिया। अब यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन पे क्लिक करना है एंड उसके बाद अब इसको शैडो दे देना है एंड अब यहाँ पे वर्क एक्सपीरियंस एंटर करना है एंड यहाँ पे अब आपको वर्क एक्सपीरियंस डालना है। तो आपको सबसे पहले तो ये वाली बुलेट को क्लिक करना है एंड जितना आपका एक्सपीरियंस हो आप अपना एक्सपीरियंस यहाँ पे शेयर करोगे। सो मेरा फार्मेसी में थ्री मंथ्स का वर्किंग एक्सपीरियंस रहा है। एंड आपको जहाँ पे भी आपने नाम डाला, जो भी हॉस्पिटल या फिर जहाँ से भी आपने ट्रेनिंग किया है, उसको डबल इन्वर्टर कॉमा के अंदर में डालोगे, ठीक है, इस तरह से। एंड अब यहाँ पे वर्किंग एक्सपीरियंस को भी आपको शैडो देना है एंड अब आपको फिर से यहाँ पे एंटर करना है एंड उसके बाद आपको बैक स्पेस करके नीचे आना है। अब यहाँ से फिर से आपको जाना है, फिर से साइज़ इंक्रीज़ करना है, चौदह साइज़ करना है, इटैलिक करना है एंड यहाँ पे अब एटीट्यूड आपको एंटर करना है, एटीट्यूड एंड उसके बाद एंटर प्रेस करना है एंड उसके बाद यहाँ से आपको साइज़ डिक्रीज़ करना है, एलेवन करना है, इटैलिक हटाना है एंड आपको बुलेट सेक्शन में जाना है एंड इसको आपको ल-, आप ये वाली बुलेट को सिलेक्ट करोगे। एटीट्यूड में सबसे पहले आपको यहाँ पे डालनी है हार्ड वर्क, स्मार्ट वर्क। दूसरे बुलेट के अंदर में डालना है will and उसके बाद एटीट्यूड को भी आपको साइड दे देना है। अब यहाँ पे आपको अपना पर्सनल इंफॉर्मेशन एंटर करना है। सो फिर से आपको यहाँ पे साइज़ इंक्रीज़ करना है फोर्टीन, इटैलिक पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आप कैपिटल लेटर में पर्सनल एंटर करना है एंड उसके बाद में इसको आपको इटैलिक से हटाना है, फिर साइज़ डिक्रीज़ करके एलेवन करना है एंड आपको बुलेट पॉइंट में आपको जानी है एंड इस बार ये बुलेट पॉइंट को आपको सिलेक्ट करना है एंड यहाँ पे सबसे पहले आपको फादर नेम एंटर करना होगा, ठीक है।
ले आओगे, इस प्लेट को डालोगे इस तरह, जो भी आपका फादर नेम वो डालोगे। एंड उसके बाद में आपको जेंडर डालना है एंड यहाँ पे आपको डी ओ बी डालना है एंड फिर से यहाँ पे लैंग्वेज आप डालना है कि कौन सा और कौन कौन सा आपको लैंग्वेज आती है वो यहाँ पे आप लैंग्वेज सेलेक्ट करोगे। दूसरा लैंग्वेज इंग्लिश, और अगर आपको और एक्स्ट्रा लैंग्वेज आता है तो भी आप डाल सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके बाद यहाँ पे आपको नेशनलिटी डालनी है एंड उसके बाद में यहाँ पे आपको अपना रिलीजन डालना है एंड उसके बाद में एंटर करेंगे, फिर एंटर करेंगे, हट जाएगा। एंड उसके बाद यहाँ पे अब, अब हमको यहाँ पर डिक्लेरेशन एंटर करना है। सो सबसे पहले साइज़ इंक्रीज करेंगे 14, इटैलिक पे जाएंगे एंड यहाँ पर डिक्लेरेशन एंटर करेंगे, डी सॉरी कैपिटल लेटर में, एंड उसके बाद एंटर प्रेस करेंगे, फिर इसको इटैलिक को हटाएंगे, साइज़ डिक्रीज करेंगे एंड यहाँ पे आई सबसे पहले लिखेंगे एंड उसके बाद इसको आपको पर्सनल इंफॉर्मेशन को शैडो देना है एंड ये जो आपको हल्का दिख रहा है ना, इसको आपको इग्नोर करना है, सॉरी इस पर क्लिक करके इग्नोर ऑन्स, इसको भी क्लिक करो इग्नोर ऑन्स। एंड अब यहाँ पे आपको I hereby declare that all the information provided here is true to the best of my knowledge and उसके बाद इस डिक्लेरेशन को अब आपको शैडो दे देना है, ठीक है। ये होने के बाद आपको एंटर प्रेस करना है एंड यहाँ पे आपको सबसे पहले बोल्ड करना है एंड यहाँ पे आपको डेट डालनी है एंड उसके बाद एंटर प्रेस करना है, पैलेस डालनी है एंड थोड़ा सा यहाँ पे स्पेस दबा करके यहाँ इधर लाओगे एंड यहाँ पे आपको सिग्नेचर एंटर करना है, सिग्नेचर, ठीक है। उसके बाद एंटर प्रेस करोगे, फिर इसको इस तरह लाओगे यहाँ पे एंड उसके बाद यहाँ पे अब आपको इंसर्ट में जाना है एंड यहाँ पे शेप के आइकन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको लाइन का ऑप्शन में यहाँ पे एक लाइन में लगा इसको क्लिक करना है एंड यहाँ से आपको एक लाइन ड्रॉ करनी है इसके नीचे और क्लिक करके इसका कलर को आपको ब्लैक कर देना है एंड इसको आप थोड़ा एडजस्ट भी कर सकते हो, बाकी सही है, ठीक है। इतना आपको करने के बाद आपका जो resume है वो आपका बन गया, ninety nine, ninety five percent आपका resume रेडी हो गया। अब 5% और बाकी है, उसको थोड़ा सा यहाँ पे एक फ़ोटो हमको लगानी है। सो यहाँ पे इंसर्ट में जाएंगे, इमेज के ऑप्शन में क्लिक करेंगे, जहाँ पे भी आपका इमेज है वहाँ से आप इमेज को सिलेक्ट करोगे। सो मैं इस इमेज को मैं सेलेक्ट करता हूँ जहाँ पे है, इंसर्ट करेंगे, जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये इस तरह आ रहा है। फिर इधर बगल में टेक्स्ट रैप का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे क्लिक करोगे एंड आपको यहाँ पे इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट यहाँ पे क्लिक करना है एंड इस फोटो को आपको सबसे पहले छोटी करनी है एंड अब इसको आपको इधर एडजस्ट करना है, पासपोर्ट साइज़ यहाँ पे एडजस्ट करना है आपको। और यहाँ जो resume ग्रीन लाइन आपको दिख रहा है इसके नीचे रहना चाहिए और इधर आओगे तो एक और ग्रीन लाइन आपको देखने को मिलेगा, यानी यहाँ पे अब यहाँ पे दिखाई रहा है ग्रीन लाइन। सो इसके बीच में आपको सेंटर में रखना है, यानी इसके एरिया में और इसके एरिया में। सो यहाँ पे आपको फ़ोटो रहेगा, आप जितना एडजस्ट करना चाहते हो एडजस्ट कर सकते हो, थोड़ा सा और छोटा कर देते हैं हम। तो ये हमारा Resume जो है वह बन के रेडी हो गया, कुछ इस तरह से हमने बना लिया। देख सकते हो पूरा यहाँ इंफॉर्मेशन सही तरह से हमने फिल किया एंड सबका साइज़ आपको थोड़ा सा कम करना पड़ेगा। अब मान लीजिए कि अगर आप यहाँ पे एक और लेयर डालते हो तो ये नीचे चल जाता है, तो इसलिए इसका इसलिए इसका क्या है कारण कि जैसे कि ये आपका 11 साइज़ है तो इसको आप डिक्रीज़ करके 10 कर सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे इसको डिक्रीज़ करके 10 किया है तो ये फिट बैठ गया है। तो इस कारण से कभी-कभी आपको यहाँ पे साइज़ को भी डिक्रीज़ कर देना होता है। इसको सिलेक्ट करो एंड इसका साइज़ को आप डिक्रीज़ कर सकते हो, तो कोई दिक्कत वाली बात है नहीं है। तो इस तरह से भी आप एडजस्ट कर सकते हो। तो किसी तरह से भी आपको एडजस्ट करना है, लेकिन जो Resume होना चाहिए वो एक ही पेपर के अंदर में होना चाहिए। तो आपको साइज़ थोड़ा कम कर देना होता है, बाकी इस तरह से एडजस्ट हो जाता है। लेकिन हम जिस तरह से बनाए Resume, अगर इस तरह से बनाते हो आप तो आपका एक ही पेज के अंदर पूरा फिट बैठ जाएगा, ज़्यादा स्पेस नहीं टानेगा। सो यहाँ पे जो भी आपने शैडो दिया उसका 14 रहना चाहिए, बाकी सबका 11 रहना चाहिए। तो इस तरह से आप करोगे तो आपका पेज फुल नहीं होगा, over page and second page में नहीं जाएगा। अब इसको डाउनलोड करना है पीडीएफ फाइल में, ठीक है। तो इसके लिए सिंपल कंट्रोल और प्लस यहाँ पी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो जैसे कंट्रोल प्लस पी करेंगे तो प्रिंट के लिए यहाँ पे आ जाएगा। एंड यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट प्रिंट टू पीडीएफ यहाँ पे सिलेक्ट है, तो ये पीडीएफ ही रहने दीजिए, नहीं रहने देना है, नीचे कोई सिलेक्ट नहीं करना है। एंड उसके बाद सिंपल प्रिंट के आइकन पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे फाइल में पीडीएफ सेव करने के लिए बहुत भेज देगा। सो यहाँ पे देख सकते हैं save as type PDF document. So यहाँ पर डाउनलोड के आइकन में क्लिक करते हैं, यहाँ पे हमको सेव करना है एंड यहाँ पे लिख देते हैं साजिद Resume, ठीक है। एंड उसके बाद यहाँ पे सेव के आइकन पर क्लिक करेंगे तो ये हमारे फाइल के अंदर में भी सेव हो गया। सो यहाँ से बैक जाते हैं, फाइल में चलते हैं, डाउनलोड सेक्शन में ये हमने Resume बनाया था, ये Resume हमने जो बनाया वो कुछ इस तरह से हमारा दिख रहा है। तो कुछ इस तरह से आप एक resume घर बैठे ऑनलाइन बना सकते हो और ये काफ़ी प्रोफेशनल resume है, तो आप इस तरह से बना सकते हो। नहीं तो आप अगर खुद से बनाओगे तो फिर कुछ दिक्कत कर सकते हो। तो आप इस तरह से एक आप resume बना सकते हो। बाकी नीचे आप देखोगे तो वर्क एक्सपीरियंस में आपको अपना डालना होता है क्या कौन सा एक्सपीरियंस है। बाकी जो चीज़ें वो सेम ही रहता है, चाहे आप इंजीनियर हो, चाहे डॉक्टर हो, चाहे सीईओ हो, कोई भी हो, आपका बाकी सब सेम होता है। बस वर्क एक्सपीरियंस में कुछ आपको यहाँ पे जितना आपका एक्सपीरियंस वो यहाँ पे बदलते हो। बाकी जो एग्जामिनेशन हुआ, कौन सा डेट में पास किए, ये सभी आपका आप अपने हिसाब से डालते हो कि आपका क्वालिफिकेशन क्या है। तो कुछ इस तरह से आप घर बैठे ऑनलाइन एक resume प्रोफेशनल बना सकते हो। I hope कि ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छा पसंद आए होंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।